नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rajasthan berojgari bhatta दो हज़ार इक्कीस के बारे में। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है नवंबर और दिसंबर का बेरोजगारी भत्ता किस दिन आएगा, और उसके बाद दूसरा पॉइंट है जनवरी दो हज़ार इक्कीस में वेरीफाइड फार्म जो है वो किस दिन अप्रूव्ड होंगे। तो दोस्तों इन दोनों के बारे में जो जानकारी निकल के आई है वो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों rajasthan berojgari bhatta के बारे में कोई भी सूचना आने पर आपको तुरंत इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। तो दोस्तों बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। पहला जो है नवम्बर और दिसंबर का बेरोजगारी भत्ता किस दिन आएगा। तो दोस्तों इसके बारे में जो भी सूचना है कि आपका जो नवंबर और दिसंबर का बेरोजगारी भत्ता है वो आपके अब फरवरी माह में ही आएगा। दोस्तों आपका जो बेरोजगारी भत्ता है वो आपके चार या पाँच फरवरी के दिन तक आपके अकाउंट में जमा हो जाएगा, जिसके अंदर नवंबर और दिसंबर दोनों का भत्ता आ जाएगा। दोस्तों पहले नवंबर का भत्ता क्रेडिट होगा, उसके दो तीन दिन बाद आपका दिसंबर का भत्ता भी डाल दिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों अभी जनवरी में बजट की प्रॉब्लम होने से आपका भत्ता जो है अटक रहा है। अतः फरवरी में जैसे ही जनवरी को बजट पास हो जाएगा तो फरवरी में आपके चार पाँच फरवरी तक आपके अकाउंट में जो आपके नवंबर और दिसंबर के जो बकाया तीन तीन हज़ार रुपये हैं वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों दूसरा हमारा क्वेश्चन है कि जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जो वेरीफाइड फार्म है वो किस दिन अप्रूव होंगे। दोस्तों अभी तक आपको बता दें कि अठारह फरवरी दो हज़ार बीस तक के जो वेरीफाइड फार्म हैं वो दोस्तों अप्रूव हो चुके हैं। अठारह फरवरी दो हज़ार बीस तक के जो जितने भी फार्म हैं जो इससे पहले पहले के इस दिन तक के वेरीफाइड हो चुके हैं ज़िले से, वो आपके जयपुर हेड ऑफिस से अप्रूव हो चुके हैं। उसके बाद दोस्तों अब जनवरी के अंदर जो है हर महीने जैसे आपके अप्रूव होने की प्रोसेस होती है, हमेशा ज़्यादातर महीने के लास्ट में ही ये प्रोसेस होती है। तो आपके जनवरी के अंदर तीस जनवरी के दिन आपके जो वेरीफाइड फार्म हैं वो अप्रूव होंगे। तो इसके अंदर दोस्तों अठारह फरवरी के बाद या दोस्तों फरवरी फरवरी टोटल महीने अठारह फरवरी से लगाकर अट्ठाईस तक फरवरी तक के लगभग सभी फार्म जो वेरीफाइड हुए हैं वो आपके अप्रूव कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों अठारह से अट्ठाईस फरवरी के बीच में अगर आपका फार्म वेरीफाइड हो चुका है तो आपका फार्म जो है तीस जनवरी के दिन जो है आपका फार्म अप्रूव कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी सूचना अच्छी लगी है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।